आज देशबर के सभी सरकारी बैंकों में काम का स्ठफ रहेगा अपनी 11 सुत्रिय मांगों को लेकर बैंक यूनियन ने हर्टाल का एलान किया है यूनियनों का कहना है कि रिफोर्म्स के नाम पर बैंकों के विले और उन्हें बंद करने की साज़िश की जा रही है बैंक यूनियन बैंकिंग हीटिंग में बदलाव के विरोद पर भी काम कर रही है उसके साथी बैंकों की मांग है कि विबुद्री करन के दौरान किये गए अतिरेक्त कारियों का अधिकारियों और करमचारियों को उचित कमपनसेशन मिले इसके साथी पेंशन बें सुधार और नई पेंशन रवस्ता बहाल करने की भी मांग की जा रही है यूपी में आज इसीम अखिलीश यादव की तावर तोड चुनावी रह लिया है आजमगर में अखिलीश यादव साथ चुनावी सभा को संबोदित करेंगे 11 बजे माहुल बाजार में अखिलीश की पहली रैली है एसपी और कॉंग्रेस मिदवारों के लिए अखिलीश यहाँ वोट मांगे बेसपी अध्यक्ष मायवती आज यूपी में दो रैलिया करेंगी पहली रैली माहु में होगी वही जीवन राम इंटर कॉलेज में यह रैली की जाएगी गाजीपूर में आज मायवती गरजेंगी वही गाजीपूर के राम लीला मैदान में दो पहर एक बजे जनसभा को संबोधित करेंगी ग्रे मंतरी राजनाथ सिंग भी आज यूपी में तूफानी चुनाप प्रचार करेंगे कुशीनगर, गोरखपूर, माउ और बलिया में राजनाथ सिंग की रैली होगी महंत अदित्यिनाथ आज देवरिया और गोरखपूर में कई जनसभाओ को संमोधित करेंगे अदित्यिनाथ लोगों से वी जिएवी प्रत्याशियों को वोट मागने के अपील करेंगे इसके साथी समाजवादी पार्टी और कॉंग्रेस लगातार अधित्यनाथ के निशाने पर रही है। इसके साथी 22 परवरी को अमेरिका के कंसाज शहर में पूर्व नौसैनिक एडम डवल्यू परिंतन ने एक बार में दो भारतियों पर गोली चरा दिती जिसमें कुछी भूटला की भी मौध हो गई थी। भारतियनाथिकों के सुरक्षा और वीजा संबन्दी मुद्व पर भी बातचीत कर सकते हैं। रामजिस कॉलिंग पिच में हंगामा और ABVP के मार्श के जवाब में आज AISA दिली यूनिवरसिटी में मार्श निकालेगा वहीं NSUI के सदसे शाम को कैंडल मार्श निकालेंगे केंद्र सरकार ने कहा कि देश के विश्व विद्यालों को राश्व विरोधी गतिविद्यों का अड़ा बनाना सही नहीं है सुमवर को दिली यूनिवरसिटी में 1804 फीट का तिरंगा मार्श निकाला गया ABVP के चातरों और DU के तमाम चातर नेता इस तिरंगा मार्श में शामिल हुए मार्श में वंदे मातरम और हिंदुस्तान जिदनाबाद के भी नारे लगाए गए ये तिरंगा मार्श एक खास मकसद से निकाला गया DU कैमपस में चातर संगटन, ABVP और आईसा के बीच हुई मारपीट और हंगामे के बाद से माहौल को शान्थ कराने के लिए तिरंगा मार्श निकाला गया 22 फुरवरी को नौर्थ कैमपस के रामचस कॉलेश में कारिक्रम में जी एन्यू के चातर और भारत विरोधी नारे लगाने के आरोपी ओमर खालिद के शामिल होने का ABVP ने विरोध किया था जिसे लेकर ABVP और आईसा के चातरों के बीच हमकर मारपीट भी हुई थी 22 में जारी हंगामे को लेकर केंद्रे ग्रहमंत्री केरण रजिजू ने कहा कि अभी व्यक्ति की आजादी लिये नाम पर देश विरोधी नारे बासी को जायज नहीं थायराये जा सकता कोलकता के बड़ा बाजार में कर रात को भीशन आग लगई और इस दौरान आसपास की इमारतों को भी जल्दी खाली कराना पड़ा दक्षिन एश्या के सबसे भीडभार वाले इस बाजार में आग बुझाना एक बड़ी चुनवती साबित हुई आग को बुझाने के लिए 35 जादा फायर ट्रेंडर मोके पर तैनात किये गए इस दौरान कई दुकानों में रखे कैमिकल की वज़े से आग देजी से भरकती रही वहीं करनाटक में भी लप्तों का तांडव देखने को मिला कल बुर्गी इलाके में स्टेट बैंक की शाखा में आग लगने से हड़कम मचक्या काफी मशक्कत के बाद आग पर काबू पाया गया लाबाध हाई कोट में यूपी के पूर्व मंत्री रामवी रुपाध्या के बेटे पर जानलेवा हमला करने वाले एक यूवक की हत्या करने के मामले में प्रदिश सरकार से विवेचना की स्थेति पर रिपोर्ट तलब की है कौट ने बताने को कहा है कि इस मामले में किन किन लोगों के गिरफ़तारी की गई अगली सुनवाई के मामले में 8 मार्च को होगी अब तक कौट ने पूरी डिटेल्स देने के लिए कहा है इस घटना में मारे गए यूवक पुश्पेंद्र के पिता राम हरी शर्मा ने इस मामले में याचिका दाखिल की है ये घटना आठ परवरी 2017 की है राम वीर उपाधै के बेटे चिराग वीर उपाधै चुना प्रचार कर रहे थे और इसी दौरान उनकी गाड़ी को 20-25 लोगों ने घेर लिया और फिर फारिंग शुरू करती जिसमें पुश्पेंद्र शर्मा की मौत हो गई थी मामले में एस पी विधायक देविंद्र अगरवाल और 11 अन्य लोगों के खिलाफ प्रातमी की दर्श कराए गई पूरे मामले में पुलिस की लापरवाही भी सामने आई थी जिसके बाद केस अलीकर क्राइम प्रांच को सौप दिया गया नौड़ा विकास प्रादिकरन की पूर्व चीफ इंजिनियर यादफ सिंग और उसके परिजनों और सहयोगियों पर कारून का शिकंजा कस्ता नजर आ रहा है इडि यादफ सिंग को आज, कल और दो मार्च को लखनाउ जेल में पूश्टाच करेगी यादफ सिंग पर हज़ारो क्रोन रुपे के ब्रश्टा चार कारूप है इससे पहले गाजियाबाद में CBI कोट ने यादफ सिंग की पत्नी को सुम लता और पंकर जेन के खिलाफ उकूर की क्यादेश दिये थे कल यादफ सिंग को एडी के विशेश न्यायले में लखनू लई जाय गया सुनवाई के बाद यादफ सिंग को कोट ने चौधा दिन की न्यायक रास्त में लखनू जेल फेश दिया है वह शेय दिन के महा मंडलेश्व रहे सचिन दत्ता और सचिदानन गिरी को आखिरकार यूपी पुलिस ने गिरफतार कर लिया है पुलिस ने सचिन दत्ता को दिली से गिरफतार किया सचिन दत्ता पर कई लोगों से करोड़ रूपे ठगी करने का रूप है सचिन दत्ता शिराब कारूबारी पॉंटी चड़्डा के साथ मिलकर शिराब कारूबार में उत्रा और काफी पैसा बनाया उसके बाद सचिन दता रियलिस्टीक सेक्टर में उत्रा और नॉड़ा इंदरापूरम और जालंदर में कई प्रोजेक्ट लॉच दिये बारजी इंफ्रस्ट्रक्चर और फोर्स्टर हाइट्स के नाम से सचिन ने प्रोजेक्ट काफी चचर्चित रहे उसके साथ ही नॉड़ा के वे मॉल में सचिन ने एक बियर बार भी शुरू किया था सचिन के खिलाफ दिल्ली के एक शक्स ने 11 करोड रुपे से जारा की धोका धड़ी का केस भी दर्श कराया था प्लिस के आंदेशा है कि सचिन ने कई दूशे लोगों को भी अपनी ठागी का शिकार बनाया आतंकि संगटन सिमी के सरगना सब्दन नागोरी समयत 11 आतंकियों को इंदोर की स्पेशल कोड ने देश दो के आरोप में उम्रकैद की सता सुनाई है देश दो के आरोप में सिमी के 11 आतंकियों को इंदोर की स्पेशल कोड ने उम्रकैद का फैसला वीडियो कॉन्फरेंसिंग के दर यह सुनाया आतंकियों ने खुद कोड से अपील की थी कि वो इंदोर नहीं जाना चाहते सभी आतंकियों इस वक्त गुजरात की साबरमती जेल में बन है सिमी के सरगना सफदर नागोर समेत 11 आतंकियों से कोड ने दो दिन पहले ही पूशताश पूरी की थी इन सबी से अलाग अलाग 334 सवाल पूशे गए थे जिनके जवाब एक जैसे ही मिले सिमी के 17 आतंकियों को 26 मार्च 2008 को इंदोर से गिरफतार किया गया था आतंकियों के पास से भारी मात्रा में हतियार नक्षे और जिहादी साहित भी बरामत किया गया था आगरा में पुलिस ने 100 रुपई के नकली नोट सप्लाई करने वाले दो बदमाशों को गिरफतार क्या है पकड़े गए आरोप्यों के पास से 1.5 लाख रुपई के नकली नोट बरामत किये गए है गिरफतारी आगरा के थाना हरी परवत से संजय प्लेस इलाके में से हुई है और गिरफतार लोकों से दिली की मश्बुरा और दूसरा पानेपत का राकिश शामिल है पुलिसन से पूर्दाच कर रही है वहीं MP के दबों में ATM से बिना नमबर के नोट निकलने से लोगों में हडकम पच गया दरसल यहां अस्पताल के पास SBI के ATM से एक के बाद एक कई लोगों के पास 5500 रुपई के नकली नोट मिले और जो नोट मिले उन पर नमबर नहीं था जुसके बाद लोगों ने हंगामा शुरू कर दिया पुलिसने ATM को बंद करा दिया साथी बैंक प्रबंदन को इस गाटना की सूचना दी गई फिलहाल जहां मामले में लोग परिशान है तो वही बैंक के अधिकारी कुछ भी बोलने से बचते नजर आ रही है इलहाबाद में दिन दहाडे लूट के एक वारदात को अंजाम दिया गया है दो सामान लूटने में लगे हुएं लूट थाना से महज 500 मीटर की दूरी पर की गई दुकानदार के मताबिक लगबग डेड़ से तीन लाख रुपे की ज्वेलरी को लूट लिया गया है वही पुलिस अब CCTV के आधार पर लूटेरों की तालाश कर रही है ग्रेटर नौलडा में दादरी के मायचा गाउं में बीती रात चोरों ने तीन घरों को अपना निशान बनाया और लाखों की ज्वेलरी और कैश पर हाप साफ कर दिया गाउं के बीचों बीच बने तीन घरों में बदमाशों ने एक ही अंदाज में चोरी की वारदात को अंजाम दिया तीनों घरों में चोरों ने करी 30 लाख रुपे की ज्वेलरी और लाखों रुपे का कैश रुरा लिया पुलिस मामले की जाच कर रही है इस वारदात को अंजाम उस वक्त दिया गया जब फिरोज खान बैंक से रूपए निकाल कर अपने घर जा रहे थे वारदात के बाद फिरोज ने फोन पर पुलिस को इस बात की जानकारी दी पुलिस मामले की जाच कर रही है हातरश के विश्णुपूरी में बदमाशों ने एक घर से सेंध मारी का लाखों का सामान उडा लिया बदमाशों ने रेटायर्ट फॉजी सोबरन सिंग के घर से करीब आठ लाख रुपे की कीमत के गहने चोरी किये परिवार के लोग खेती बारी के काम के लिए अपने गाउं गए हुए थे गाउं से घरवालों के वापिस लोटने के बाद इस चोरी की वारदात का खुलासा हुआ पुलिस इस मामले की जाच कर रही है कैशलिस सिस्टम को आगे बढ़ाने के लिए सरकार और बैंक और एटीम से कैश मिकासी पर चार्ज लगा सकती है पर चार्ज लगा सकती है जबकि जालता दूसरे बैंक हर A.T.M. ट्रांजाक्शन पर 20 रुपए वसूला करते थे और अब ये चार्ज फिर से शुरू होने जा रहा है सुत्र को मताबिक एक महीने में बैंकों से 2 लाग की कैस निकासी के बाद प्रती हजार रुपए पर 5 से 150 रुपए तक के चार्ज लग सकते हैं सरकार अब उनकिसानों पर श्रिकंजा कसने जा रही है और जो अपनी खेती की जमीन को बिजनस के लिए मकसद से यूज करते हैं और किसी ना किसी शक्स को लीज या फिर किराय पड़ दे रित हैं इसमें कॉंट्राक फार्मिंग ऑपरेटिब फार्मिंग के लिए जमीन देने भाई शामिल रहेगा सरकार अब से लोगों को GST के दाइरे में लाने जा रही है GST के दाइरे में लाने के बाद इसके तहट रजिस्ट्रेशन कराना होगा सूत्रों की माने तो GST काउंसल की बैठक में इस पर सहमती भी बन चुकी है बैठक में क्रिशी आए, किसान और क्रिशी मजदूरों की परिफाशा भी तैख की जा चुकी है हाला कि क्रिशी आए पर आएकर कानून के मताबिक ही छूट मिलेगी नए नियमों के मताबिक किसानों से सीधे उतपात खरीदने वाले को टैक्स चुकाना होगा हाला कि हरीदार को रिटर्न दाखिल करते समय इन्पुट क्रेडिट मिलेगा वही खुद खेती करने वाले किसान जी ए टी के दाइरे में बाहर रहेंगे गाय केलाश खेर को अपनी काम के बदले रकम के लिए देहरादून सचेवाले में अधिकारी उसे गोहान लगानी पड़ रही है करीब धाइ करोड रुपे केलाश खेर को दिये जाने थे आपदा प्रबंदन विभाग ने बकाया भुगतान की फाइल को अपचारिकताओं के लिए वित विभाग को भेश दिया है पुर्दवर कोतवाली के कलाल घाती चौकी शित्र में गायों की तसकरी से पुलिस की नीद उड़ी हुई है ताजा मामले में पुलिस ने चार गाय तसकरों को हत्यार समेट गिरफतार किया है पुलिस को सूच्टा मिली थी जिसके बाद जिला बिजनौर से लगे हल्दू खाता गाउं के जंगलों से सफेद बोलेरो को बोलेरो से सफेद बोलेरो में गायों को लेकर जाया जा रहा था पुलिस ने घेरा बंदी कर शोरों को तस्कुरों को गिरफतार किया और गायों को भी अपने कबसे मिले लिया समाज में महिला अपराद, नशा, खोरी, साइबर क्राइम और सड़क दुरखटनाओं के बढ़ते ग्राफ को धान में रखते हुए देरादुन पुलिस ने नई पहल शुरू की है, पहल में सर्वोदय योजना का नाम इसे दिया गया है SSP स्वीटे अगरवाल की पहल पर शुरू की गई सर्वोदय योजना में स्कूल, कॉलेज, एंजियो और मीडिया से जुड़े लोगों को शामी किया जा रहा है जिनके इस कारवक्रम से जोड़ कर इस योजना के जरिए ज्यादा से ज्यादा लोगों को जागरू किया जाएगा दिली में ISSF शूटिंग वर्ल कप में जीतू राय और हिना सिद्धू की जोड़ी ने 10 मीटर एयर पिस्टल मिक्स डबस इविंट में भारत को गोल्ड मेडल जिताया है जीतू और हिना की जोड़ी ने जापान के युकारी को निशी और तोया मुकू माच्ता को तीन से पाश में हराया और वहीं भारत के अंकूर मित्तल ने मेंस डबल ट्रेप इविंट में सिल्वर मेडल हासिल किया है इरग के मोसुल में सेना IS IIS के खिलाफ जंग का वीडियो जारी किया गया है वीडियो में सेना के स्पेशल फूर्स के जवाना IS के गड़ पर हमला करते हुए नज़र आ रहे हमले में कई आतक्तियों को मार गिराने का भी दावा किया गया है गाजा से एक मिसायर दागे जाने के बाद इसराइल ने गाजा में हमास के ठिकानों पर फाइटर फ्लेन से बंबारी की जिसमें चार लोग हाईल हो गए इसराइल के रक्षा मंत्री ने भविश्य में भी इस तरह के हमलों का कड़ा जवाब देने का दावा किया है सीरिया के विद्रोहियों के कबजे वाले डेरा शेहर पर सेना ने बंबारी की सोशल मीडिया पर बंबारी का एक वीडियो भी अपलोड किया गया इसमें कई लोगों के मारचारिकी भी खबर है प्रश्चाचार के आरोप में कर्गिस्तान में विपक्ष की बड़े नेताओं को जेल भीज दिया गया है उन पर 2010 में 10 लाख डॉलर की रिश्वत देने का आरोप लगा विपक्ष ने आरोप लगाया है कि पुतिन के दौर में देखते हुए सरकार ने ये कारवाई की है दक्षण अमेरिकी देश चिली में भारी बारिश के बाद लेंस प्लाइड और बार की वज़े से तीन लोगों की मौत हो गई 19 लोग अभी भी लापता बताए जा रहे हैं लोगों के घरों में बार का पानी खुस चुका है साथ सुदार में सुखे की वज़े से 10 लाख लोगों पर भूकमरी का संकट मनड़ा रहा है वर्ल्ड फूड प्रोग्राम की ओर से तयार किये गए रिपोर्ट में ये दावा क्या गया है देश में जारी राजलेतिक संकट की वज़े से लोग तक मदद नहीं पहुचा पाई जा रहे है अमेरिका के रश्रुपती डोनल्ड ट्रंप ने चुनाव के वक्त रूस की सरकार के साथ कथित मिली भगत के आरोपों से साफ इंकार किया है डेमोक्रेट्स ने ट्रंप पर चुनाव में रूस के साथ गड़बड़ी करने का आरोप लगाया और मामले में जाच की मांग कर रहे है मीडिया कंपनी नेट्फिक्स ने अपनी ओसकर विनिंग फिल्म दे वाइट हेलमेट के कैमरा मैन खालिद खैटिब के अमेरिका का ना आने पर दुख जदाया है खैली खातिब सीरिया के हैं और ट्रम सरकार की नई नीटों के वज़े से वो अमेरिका नहीं आपाए स्पेन के वासिलोना में वर्ल्ड मोबाइल कॉंग्रिस में रिमोट के जरी 70 किलो मीटर तब की इलेक्ट्रोनिक कार को कंट्रोल करने दिखाया गया इस प्रोजेक्ट को टेलेफॉर्निका और एरिक्सन ने पूरा किया इस प्रोजेक्ट की खातबा दिये रही के कार को कंट्रोल करने के लिए 5G मोबाइल नेट्बुक का इस्तमाल किया गया चीन में ड्रागन रेजिंग हैड डे के मौके पर 3800 बुजर्गों को दावत दी गई और मानेता की कि इस दिन ड्रागन अपना सिर उठा कर स्वर्क से बायरिश करता है इस मौके पर 90 साल के उपर की लोगों को विशेश सम्मान दिये जाने की परंपरा है डिजाइनर डियो अबुजर्णी संदीप खोसला के शो के लिए अमिता बच्चन ने रैंप वॉक किया अमिता बच्चन का ये रैंप वॉक उनके फैंस के लिए काफी तोफे से कम नहीं था अपनी फिल्म बद्रिनात की दुलहनिया को हर प्लाटफॉर्म पर प्रपोर्ट करने लिए वरुन और आलिया अब डिजाइनर डुओ अबुजर्णी और संदीप खोसला के लिए रैंप वॉक पधी उतराए शो के लिए वो स्टार जोडी के तोर पर उतरे